हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का आठ बज रहा है और मेरा ना अधिकतर ब्लॉग ऐसा होता है जो मॉर्निंग वाला होता है वो आठ <laughs> बजे ही शुरू होता है, ये अधिकतर का हो गया। और वैसे भी आजकल आप लोग को बताया ना कि इनका जो शिफ्ट है वो आठ बजे से चल रहा है, यानी कि जनरल शिफ्ट चल रहा है। तो बस अभी जस्ट ये ऑफिस गए हैं और उसके बाद मैं अपना काम स्टार्ट कर दी, क्योंकि आज ना मुझे वॉशिंग मशीन निकालना था। अब बच्चे तो स्कूल जा ही नहीं रहे हैं तो उनका भी यूनिफॉर्म है धोने के लिए। और इनका क्या है ना कि अब जो बाहर का शिफ्ट लगा हुआ है तो ये घर ही का ड्रेस पहन के जाते हैं। तो इनका जो ऑफिस वाला है ना वो भी ड्रेस घर ही में था, तो मैं सोची आज ही धो के और फुर्सत पा लें, जितना जल्दी धो के हटा लेंगे उतना अच्छा है ना, नहीं तो फिर क्या ना वॉशिंग मशीन भरता चला जाता है। और दो तीन दिन हो भी गया था वॉशिंग मशीन निकाले हुए। तो बस स्टार्ट कर दिए हैं वॉशिंग मशीन और गए उसको <laughs> ऑन करने के लिए। तो सर्फ और डाल देते हैं। और आप लोग सोच रहे होंगे कि वो जो शीशा है वह नीचे क्यों पड़ा है। <laughs> अभी जब हम आए ना तो देखे तो बहुत ज़्यादा इसमें ना डस्ट हो गया था और कुछ सामान भी ऐसे पड़ा हुआ था। और जब मैं सामान हटाई तो इसमें ना वो क्या बोलते हैं, बर्रा, बर्रा नहीं समझेंगे आप लोग, क्या बोलते हैं, मधुमक्खी, वो जो वो जो पीली वाली जो होती है ना, तो हम लोग उसको बर्रा ही बोलते हैं। तो वो ना यहाँ पे घर बना ली थी, तो उसमें ना बहुत, अभी हमको पता नहीं था कि हाँ इसमें बच्चे भी हैं, तो अब फोड़े ना तो मुझे इतना ज़्यादा बुरा लगा। उसमें छोटे-छोटे से बच्चे निकल रहे थे और फिर ये लोग हमने हम ही लोग को बाद में परेशान करते। तो अब किसी का भी घर फोड़ेंगे तो वो शांति से तो बैठेगा नहीं। अभी आप लोग देखिएगा ना मेरे आगे पीछे वो जो बर्रा है ना वो घूमता रहता है, लेकिन ये तो कोई मैं बच के निकल गई। तो ऐसा किसी का घर तोड़ना अच्छा तो नहीं लगता है, वाकई बता रहे नहीं। लेकिन हाँ बस ये था कि बाद में ये हम ही लोग को परेशान करता। और मेरी देखिए मेरा ध्यान ना धोने में नहीं है, इधर उधर बर्रा में घूम रहा है कि कब आके कहाँ से काट दे। तो आम का पेड़ ओड़ होने की वजह से ना बहुत ज़्यादा ये सब कीड़ा मिलता है और यही जो मौसम है इसी में। तो शीशा धो के और टांग दिए हैं और यहाँ पर मैं आ गई वाइपर लेके ताकि सब साफ कर दे आंगन। जितना भी साफ करिए ना तो ये तो गंदा ही <laughs> रहता है, गंदा ही रहता है, पता नहीं एकदम थक गया इंसान। तो वहाँ पे आप लोग देख रहे होगे कि कितना सारा पत्ती इकट्ठा हो चुका है। तो आज मैं लगा देती हूँ आग। मैं कल बोल रही थी ना कि मेरा बड़ा मन कर रहा था आग लगाने का, आग लगाने, और लीजिए मैं लगा दी। अब उठा उठा के कहाँ फेंकी, पूरा वहाँ देख रहे तीन तो डस्टबिन है और तीनों डस्टबिन ऐसे ही भरा है, क्योंकि इतना सारा मैं क्या करूँगी, अब ले जा ले जा के फेंकना पड़ेगा जब आएंगे कूड़ा वाले, तो इसीलिए इसको जला दे रहे हैं। तो ये देखिए मैं कितने मज़े से अदम जलाने में मेरा मन लगा हुआ, अच्छा लगता है, <laughs> थोड़ा टाइम पास हो जाता है। और दोनों बच्चे ना अभी सो ही रहते। और ना सही बात बताएं तो जब ना आग एकदम फैलने लगा ना तो मुझे डर भी लग रहा था कि ऐसा ना हो कि कुछ हो जाए ना तो फिर ये लोग ना हमको जीने नहीं देते। मान लीजिए हवा से उड़ जाए कुछ हो जाए, वैसे कुछ होने वाला तो था नहीं, लेकिन फिर भी तो देखिए काफ़ी अच्छा खासा एकदम आग लग चुका। और ऐसे ना जब हम मैं उस समय जला रही थी तब मुझसे नहीं जल रहा था जितना अभी <laughs> अच्छे से जल रहा है, यानी कि ठंड में। तो उसके बाद मैं जब इधर सब काम कर ली तो जीसू आ गया था, तो जीसू बोला ना कि लाइए मैं आंगन धो देता हूँ, आप कोई और काम कर लीजिए। तो अच्छा लगता है बच्चे जब अपने से कुछ बोले ना तो दे देना चाहिए, अच्छा लो करो <laughs> कुछ तो करो, तुम कुछ भी नहीं करते कुछ तो करो, तो अच्छा लगता है ये चीज़ें। हंसी मजाक तो अपनी बात है। तो यहाँ पे जीसू पेड़ ओड़ को पानी वानी भी दे दिया और वॉशिंग मशीन का एक बार धुल चुका है, तो मैं सोची लगे हाथ इसको ड्रायर में डाल के और उसके बाद फिर जाएंगे बच्चों को नाश्ता देने के लिए। लेट तो हो ही जाता है, बच्चे उठते उठते ही साढ़े नौ दस बजा देते हैं, तो मेरा लेट बहुत काम चलता है। लेकिन हाँ इधर उधर का जो काम रहता है ना उसको सोचते हैं कि निपटा उपटा के हटा लें, तो झाड़ू पोछा ये सब है तो जितना हो सकता है उतना मॉर्निंग में कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए तो जीसू धो ही रहा था और जैसे ही कैमरा मैं ऑन करी तो भाग गया। तो ड्रायर में डाल चुके थे और उसके बाद ना यहाँ पे टब लेकर आ गए हैं, क्या करेंगे आज धोएंगे ब्लैंकेट। तो मेरा आज ना दो तीन दिन से बस चल रहा है cleaning cleaning cleaning, तो कभी इधर का क्लीनिंग कभी उधर का क्लीनिंग। तो ये होता है, जानते हैं अपने आप को जितना भी बिजी रख सकते हैं, जितना आप काम कर सकते हैं करते रहना चाहिए, क्योंकि गंदा रहेगा तो टेंशन होगा ना, तो इससे अच्छा है। तो ब्लैंकेट मैं बोल रही थी और ब्लैंकेट तीन है घर में, तो एक साथ तो नहीं धो के पूरा डाल सकते हैं, तो मैं सोची ना एक एक करके धोएंगे ताकि हमको भी आराम रहेगा, नहीं तो एक ही जान कितना धोएंगे और फिर डालने उलने वाला भी थोड़ा सा वो झमेला हो जाता है ना। तो जीसू को बुला लिए थे, हम बोले कि चलो मेरी थोड़ी सी हेल्प करो, क्योंकि जब ना ब्लैंकेट पानी में भींग जाता है तो बहुत ज़्यादा वज़न हो जाता है, तो अकेले मेरे बस की बात नहीं है। तो यहाँ पे ब्लैंकेट को ना टब में डाल दिए हैं और लेकर आ गए हैं ईजी, वो जो स्वेटर वोटर धोने वाला होता है ना, वैसे वो ये इजी नहीं है, वो सेफ वॉश ऐसे कुछ है, लेकिन मैं इजी के लिए बता दे इजी के लिए बता रही हूँ, समझने के लिए बता दे रही हूँ कि ईजी है। और मैं जब ब्लैंकेट धोती हूँ ना तो इसी से धोते हैं, तो इससे क्या होता है ना कि ब्लैंकेट एकदम सॉफ्ट रहता है, उसका जो रोआ है वो ख़राब नहीं होता है, इसीलिए इसी से ही धोना चाहिए। और साफ़ भी हो जाता है, ऐसा भी नहीं कि ना साफ़ नहीं होता, हो जाता है बहुत अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए तो दो ढक्कन डाल दिए हैं इसमें और उसके बाद इसको थोड़ा देर फुला के ना और छोड़ देंगे, और जीसू को थोड़ा देर यहाँ छोड़ देंगे कि डांस कर लो बेटा। <laughs> तो जीसू इसके ऊपर अभी डांस करेगा और मेरा ब्लैंकेट भी आराम से, दोनों काम ना एक साथ हो जाएगा, डांस भी कर लेगा बच्चा और ब्लैंकेट भी धुल जाएगा। तो ये देखिए लगा दिए हैं काम पे और जीसू अपना काम कर रहा है, मैं साथ में आंगन भी धो रही थी और इसको बड़ा मज़ा आता है। ये बचपन से इसका है, पहले ना आ, जब देखिए अब मेरा मुंह देख रहा है कि ये ऑन कर दी। <laughs> जब जीसू छोटा सा था ना तो अम्मा हमेशा बाल्टी में जैसे फुला के और बोलती थी जीसू को ना कि चढ़ जाओ, ऐसे ऐसे करो तो धुल जाना, <laughs> तो वही चीज़ है। और अभी भी उसके अंदर बहुत बचपना। तो हम लोग नाश्ता वास्ता सबको ही कर चुका है और मैं आ गई थी बर्तन धोने के लिए। तो फिर मुझे याद पड़ा ना कि मुझे दाल फुलाना है और आज बनाएंगे तहरी, वो भी दाल वाली जो होती है ना, रेसिपी शेयर नहीं करेंगे। और हम लोग के यहाँ ना मसूर की दाल डाल के बनता है और थोड़ा सा पानी पानी वाला लिक्विड बनता है और हल्का सा इसमें मसाला डाल दीजिए, गोभी डाल दीजिए, आलू, मटर, आपको जो भी वेजिटेबल्स डालना है वो डाल दीजिए। तो एक तरह से आप बोल सकते हैं तहरी या या खिचड़ी बोल सकते हैं, आ, तो जो भी बोल सकते हैं वो बोल सकते हैं। तो बस यहाँ बर्तन वर्तन मैं धो ली और धोने के बाद आ गए हैं पीछे, ताकि जो ड्रायर जो हो चुका था कपड़ा उसको तार पे डाल देते हैं लगी हाँ। और हवा ना बहुत तेज़ वाली है, तो ये लगता है ना कि थोड़ा सा संभल के इधर उधर करके और जल्दी से जितना हो सके अभी, जैसे अभी धूप उतनी तेज़ नहीं है और आंगन भी थोड़ा सा छाए में है, नहीं तो फिर बाद में धूप बहुत तेज़ हो जाती है ना, तो फिर आने जाने में थोड़ा झमेला लगता है। तो ये है कि फटाक से डाल देते हैं और सूख जाएगा, हवा चल रही थी, और उसके बाद लगे हाथ उतार लेंगे, तो ये सोचते हैं। लेकिन हाँ, एक काम जो हो जाता है ना उसको बाद फिर मैं तो देखती भी नहीं <laughs> फिर मैं जल्दी से देखती नहीं हूँ। बहुत लोगों का हम देखे हैं कि वो लोग ना बहुत ज़्यादा ना एक्टिव होती है कि बस डाली सूखा एक एक करके हटा दिए, तह लगा के रख दिए। लेकिन मैं उतनी नहीं हूँ, मैं एक बार डाल दी उसके बाद फिर फुर्सत हो जाता है, फिर जब शाम को जब मुझे फुर्सत मिलेगा ना तब देखेंगे। तो होता है सबका अलग अलग है ना। तो बस यहाँ पे मैं यहाँ पे जो टेबल रखा था वो पूरा खाली हो गया, वॉशिंग मशीन में सब धोने के लिए डाल चुके हैं। तो उसके बाद ना इसको धो रहे थे, क्योंकि ये जो ब्लैंकेट है सोचे कि धो के इसी के ऊपर डाल देंगे तो पानी आसानी से निकल जाए, क्योंकि और कोई जगह है ही नहीं जहाँ पे ब्लैंकेट डाल सके। तो इसका जो पावा था ना वो भी थोड़ा सा गंदा था, तो मैं उसे भी धोने लगी। और उसके बाद आ गए हैं, मैं भी थोड़ा सा dance कर लूँ। आज मैं आप लोग को अपना dance दिखाती हूँ। I hope कि आप लोगों को <laughs> मेरा dance अच्छा लगेगा। तो थोड़ा देर मैं भी dance कर लूँ और साथ में ब्लैंकेट भी धो दिए हैं। और अभी ना इसका जो सर्फ है वो ना पूरी तरीके से नहीं गया, तो अभी मुझे ब्रश से लेकर इसको रगड़ना पड़ेगा। लेकिन ना फर्श पे नहीं करेंगे, जैसे आंगन में बिछा के नहीं करेंगे, क्योंकि ना आ, कुछ तो डस्ट भी बैठ जाता है, फिर आंगन भी वैसे ही है, तो कितना भी कर लीजिए तो साफ़ नहीं होता ना, तो इसीलिए मेरा मन नहीं मानेगा। तो इसीलिए zishu को बुला लिए हैं और उसके बाद ले चलते हैं, पूरा टबी में <laughs> खींच के ले आई और ना अपने टेबल पे डाल देते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा पानी से धो के और फिर ब्रश से हल्का सा रगड़ देंगे। तो बस हल्का सा ही इसको रगड़ने की ज़रूरत है, क्योंकि इतना फूल चुका है और वो अपने से पूरा साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे zishu ना पूरा सेट करा, क्योंकि हम लोग जब पूरा फैला दिए ना तो वो नीचे पूरा वो लगने लगा, तो बोला फिर गंदा हो जाएगा, तो उसको हाफ हाफ फोल्ड कर देते हैं। तो एक दिन में तो नहीं सूखने वाला है, हाँ, इसको मेरे ख्याल से दो दिन तो लग ही जाएगा। तो पानी से ना पहले इसको अच्छे से उसका जो सर्फ है जो भी है तो उसको निकाल लेते हैं और उसके बाद फिर इसको छोड़ देंगे ताकि इत्मीनान से पानी इसका निकल सके। और यहाँ पे मैं ब्रश लेने के लिए चली गई थी कि ब्रश से हल्का सा जहाँ जहाँ मुझे गंदा लग रहा है वहाँ पे साफ़ हो जाएगा।
लेकिन इसके लिए ना जैसे खुला हुआ रहे तो ज़्यादा मज़ा आता है ना। तो उसके बाद वहाँ से उठा के ना मैं वॉशिंग मशीन पर रख दी थी ताकि वो टेबल पे क्या था ना पानी बीच में इकट्ठा ही रह जा रहा था, तो वॉशिंग मशीन में ऊपर रख दिए थे, तो उसका पानी ना अच्छी खासे से निकल गया था। और मेरा वॉशिंग मशीन उतना बड़ा नहीं है कि पूरा ब्लैंकेट ना उसमें चला जाए, नहीं तो थोड़ा सा और बड़ा होता ना तो ब्लैंकेट उसी में सुखा लेते। तो फ़िलहाल के लिए बहुत ज़्यादा हल्का हो गया है, उतना भारी नहीं था। तो हम लोग उसको तार पे डाल दिए और तार पे जैसे ही डाले ना तो वो तार एकदम नीचे झूलने लगा, तो मैं बोली कहीं ऐसा तो नहीं कि टूट जाएगा, लेकिन टूटा नहीं। और अगर गलती से भी टूट जाता ना तो ये तो मेरे मुझे ही तोड़ देते <laughs> कि पता नहीं क्या क्या करती रहती है। तो शाम हो गई है, शाम मतलब अभी पाँच ही बज रहा था, तो मैं सोची आंगन में आ ही गए हैं तो लाओ लगे हाथ इसे भी सब तह लगा लगा के यहीं पर रख देते हैं, अब अंदर ले जाओ फिर अंदर तह लगाओ। तो यहीं पे खड़े खड़े और जिया फ़ोन लेकर आई थी, आ, क्योंकि व्हाट्सअप जो है ना मेरा वो जिया के फ़ोन में चलता है, तो जब कोई मैसेज आता है तो जिया मुझे ला के देती है। आ, ये जिया का अपना फ़ोन नहीं है, दोनों लोग हम लोग एक ही फ़ोन से काम करते हैं और एक फ़ोन मेरा वीडियो बनाने के लिए रहता है। तो बस यहाँ पे मैं तह लगा लगा के सब कुछ अभी एक जगह इकट्ठा कर रहे हैं और उसके बाद फिर सबका छाँट देंगे कि ये उनका, ये उनका, ये उनका, बंटवारा कर देंगे सबके <laughs> बीच में। आज तो बंटवारा कर देंगे और उसके बाद ना सब लोग अपना अपना हिस्सा लेके और चले जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए तो मैं सब तह लगा रही थी, उसके बाद जिया को आवाज़ लगाएंगे कि चलो भैया आ जाओ अपना अपना हिस्सा लेके और चली जाओ। जानते हैं जब ना आंगन में जैसे शाम के टाइम आइए ना तो बड़ा अच्छा लगता है और मेरा तो मन करता है कि हाँ यहीं पर बैठे यहीं पे खाएं, मेरा तो शुरू का ही है तो अच्छा लगता है खुले में रहना, बंद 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 घर में कितना इंसान रहेगा। तो यहाँ पे जिया आ गई है और अपना हिस्सा लेके जा रही है और बाकी सबका हिस्सा मैं ही हड़प ली, <laughs> मैं ही ले लेके जा रही हूँ क्योंकि घर में और कोई नहीं है। और अभी शाम का साढ़े पाँच हो चुका है और ये घर में आ चुके हैं। तो बस जैसे ही आते हैं ना तो इनको चाय की लत लगी रहती है, लत लग गई और बस आते जाते हैं कि चाय बनाओ चाय बनाओ। तो बस चाय चढ़ा देते हैं और चाय पीते हैं। तो यहाँ पर एक और भी गड़बड़ होगी, जैसे मैं चाय बनाने के लिए आई ना तो देखते हैं कि चीनी नहीं है, क्योंकि आज दोपहर में ये दोनों भाई बहन, मैं आधे घंटे के लिए ही सोई थी, मैं जैसे ही सोई तो ये लोग नींबू पानी बनाए, फिर इन लोग दही के साथ खा खा के पूरा चीनी, थोड़ा सा चीनी था तो मैं सोची शाम का चाय बन जाएगा और उसके बाद फिर इनसे मंगा लेंगे, लेकिन ये लोग खा पी के पूरा ख़त्म कर दिए थे। तो कोई बात नहीं, आ, हम लोग गुड़ की चाय पी लेंगे, वैसे तो हम लोग गुड़ की भी चाय पी लेते हैं। तो बस चाय बना लेते हैं, गुड़ निकाल दिए और थोड़ा थोड़ा गुड़ करके कप में ना डाल देंगे तो चाय बन जाएगी। और मुझे ना सही बात बताएं तो चीनी से अच्छा गुड़ वाली चाय लगती है। चीनी का क्या है ना, जब हम लोग चाय पीते हैं तो थोड़ा देर बाद ना फिर अजीब सा लगने लगता है कि हाँ कुछ पिए हैं, लेकिन गुड़ वाले में नहीं, गुड़ वाले में ना काफ़ी देर तक आपका वो जो स्वाद होता है वो रहता है और लास्ट में तो और भी ज़्यादा मज़ा आता है। <laughs> मीठा मीठा चाय पीने में ना मज़ा आता है। तो यहाँ पे चाय बन चुकी है, तो बस चाय छान लेते हैं और चलते हैं चाय पीने के लिए। तो ये भी आए ना तो पहले नहाने घुस गए जब तक मेरी चाय, और आप लोग को पता ही है कि मेरी चाय इतनी जल्दी तो बनती नहीं है, उतना देर में ना लोग कहाँ कहाँ घूम घूम के आ सकते हैं। तो ये नहा के आ चुके हैं और देखिए यहाँ पर रेडी हो गए हैं। जब आते हैं ना ऑफिस से और ऐसे बाहर बाहर से तो ये नहा लेते हैं, पता नहीं कितनी बार नहाते हैं। तो बस चाय यहाँ पर हम लोग पी रहे हैं। और ना जब ये नहा के आ गए थे तो चना खा रहे थे। ये जो चना है ना मैं दो तीन दिन से रखी थी, मैं खाऊंगी कभी इधर कभी उधर, लेकिन चना खाने का टाइम ही नहीं मिल रहा था। तो वही मैं इनसे बोली कि आप खा लिए, हम रखे थे अपने लिए, तो बोले इतने देर से रखा तब तो कोई नहीं खाया। तो यहाँ पर हम लोग चाय भी पी रहे हैं और बात कर रहे हैं। तो चेयर का थोड़ा सा कमी लग रहा है, पहले क्या था कि चेयर पे बैठ जाते थे, लेकिन ठीक है हर चीज़ हर समय नहीं मिलता है। तो बस यहाँ पे चाय वाय पी लेते हैं और उसके बाद अंदर चलेंगे। तो अभी जिया आएगी और स्लीपर देने के लिए, मेरा जो स्लीपर है ना वो टूट गया है, तो जिया का ही पहन रहे। तो आज का ब्लॉग यहीं पर एंड कर रहे हैं, फिर मिलेंगे, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।